और इसी बीच बड़ी खबर आपके सामने लखीमपुर मामले में आर्जेडी नेता मनोज्जा का बड़ा बयान सामने आया है ये इस दौर का जलिया वाला बाग हत्या कांड है किसानों से माफी मांगनी चाहिए ये तर से करी गई है योगी सरकार पर सीधी तौर पर निशाना सारा गया इस वक्ति बड़ी खबर आपको बता रहें जहां लगातार विपक्ष के निशाने पर सरकाराती नजर आ रही है अर्जेणी नेता मनोज्जा का बड़ा वयान सामने आया मनोज्जा ने सीधी तोर पर इसे आज की दौर का जलिया वाला बाग हत्या कांड घोशित किया है अलुनोंने गड़ी आंदलनकारियों पर चाड़ा दिया आठ के मौत की खबर अब तक है कई घायल है यह हमारे दौर का जालियां वाला बाग कांड है मुझे दुख इस बात का है कि जो लोग किसी की उंगली की चोट पर भी समवेधना व्यक्त करते है उनकी जुबान से समवेधना का एक स्वर नहीं सांतोना का एक स्वर नहीं यह कौनसा निजाम गड़ा जा रहा है यह शर्मिंदिकी का च्छण है और इस शर्मिंदिकी के च्छण में मैं समझता हूँ कि सबसे पहले तो किसानों अगर ऐसा होता है और आप पुलिटिकल लीडर्स को सिविल सुसाइटी को जाने से वहार रोक रहे है क्या छुपाना चाहते है यह लोगतंत्र है यह योगी जाल उन्होंने गड़ी आंदोलनकारियों पे चाड़ा दिया आठ के मौत की ख़बर अब तक है कई घायल है यह हमारे दोर का जालियां वाला बाग कांड मुझे दुख इस बात का है कि जो लोग किसी की उंगली की चोट पर भी समवेधना व्यक्त करते है उनकी जुबान से समवेधना का एक स्वर नहीं सांतोना का एक स्वर नहीं यह कौनसा निजाम गड़ा जा रहा है यह शर्मिंदिकी का छण है और इस शर्मिंदिकी के छण में मैं समझता हूँ कि सबसे पहले तो किसानों अगर ऐसा होता है और आप पुलिटिकल लीडर्स को सिविल सुसाइटी को जाने से वहां रोक रहें क्या छुपाना चाहते है यह लोगतंत्र है तो मरो जहा को आपने सुना सीजी तोर पर नाराज़गी जाहिर की उन्होंने कहा कि जो सरकार किसी की उंगली पर चोट लग जाने पर दुख व्यक्त करती हो सांतोना व्यक्त करती हो वो इतनी बड़ी घटना पर खामोश क्यों बैटी है उनका कहना है कि क्यों आखिरकार विपाक्स को जाने से रोका जारा क्या सरकार छिपाना चाहती है साल के 365 दिन 24 गंते और 7 दिन हर हालात, वाक्यात की, हर ख़बर की हर दस्तक को देखने के लिए एनवी न्यूज के यूट्यूब चैनल को करें सब्सक्राइब और फेस्बूक पेज को करें फॉलोग उठाइए रेमोर और जुड़िये एनवी न्यूज के साथ टाटाशकाय चैनल नमबर 1927 और एर्टेल चैनल नमबर 356 पर अब एनवी न्यूज जियोटी मोबी अप एर्टेल एक्स्ट्रीम ओटी इंस्टाग्राम ट्विटर गूगल प्ले और एप स्टोर पर भी अवेलेबल है एनवी न्यूज आपके भूलंद आवाज आपकी बाद